दोस्ता स्मार्टफून दो आज की डेट में सभी लोग इस्तिमाल करते रहते हैं अब लोगों को जो भी रिजल्ट मिलता है उसके अपलों के पास बहुत अच्छा प्रोसेसर लगा हुए लेकिन रिजल्ट आपको उसका डिस्प्लेय के उपर मिलता है अगर आप लोगों के अपने चार अपने नहीं दिस्प्लेय मार्ट के अंदर लॉन्च की है जिसका नाम है इंफिनिटी-ओ इंफिनिटी-वी और रुडिए आज के अंदर बात करेंगे इनी चाहिए के बार में सामसंग ने डिस्प्लेइज क्यों डालने शुरू कर दी है और उसके बाद सामसंग के नहीं आने माले वाइल आप लोग जाते हैं कि सिर्फ सामसंग यह एक ऐसा रह गया था जिसके अंदर नहीं मिलती थी लेकिन अब भी करेंगे अगर आप लोग देखते हैं आप लोग साथ करने वाला हूं सामसंग की चार ने डिस्प्लेज के बारे में असलाम अलेकुम और वाचिंग एंड वाचिंग एंड वीडियो सीरीज नाव दिस टाइम सब्सक्राइब कर लिए बैल बटन के नोटिफिकेशन आप लोग तब भी वीडियो के अदर हो सकता है आप लोग यहां पर देखने को मिल जाएं तो आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिए अब हम बात करते हैं इस चाहर डिस्प्लेइज के बारे में तो डिस्प्लेइज हो सकता है तो मैंने रहे हो वो थोड़ी से लो क्वाल्टी की आ रही है तो पहले की और अपकी आप लोगे ने वॉइस क्वाल्टी कंपेर करके कमेंट जरूर करना है अब हम बकारा तोर पर अपनी वीडियो को शुरू करते हैं तो फ्रेंट यहां पर आप लोगे पास चार डिस्प्ले सामसंग ने आप अना कि इस डिस्प्ले के अंदर एंके सैमसंग ने जो इनुफिनिटी यू के नाव से लॉंच गया उसके अंदर भी सेम यू की तरह का एक काट आड़ बना हुआ कैमरा के लिए और उसके बाद आती है निवीडियो क्यों के अलावा कोई भी डिस्प्ले जो है उसको अब लग देने के बारे में आप लोग जाते हैं कि आपने समार्टफोन के अंदर इस्तमाल नहीं करेंगा और एक स्मार्टफून तो वो Samsung A8s के नाम से मार्क्रिट के अंदर आ भी चुका जो के पुरे के पुरे स्क्रीन होल के साथ मार्क्रिट के अंदर मौजूद है जिसका नाम A8s है और उसके अंदर Samsung ने अपनी अपनी तीन डिस्प्लेज को बनाया है और उसके बाद जो Samsung के न्यू इंफिनिटी है जो के मुकमल बैजल नहीं मिलेगा आप लोग कोई नहीं मिलेगी वह डिस्प्लेज जो सैमसंग के मौवाइल फून के अंदर यानि के 10th anniversary के उपर जो सैमसंग के S10 आ रहा है उसके अंदर बाकी की जो तेन डिस्प्लेज बनाकर अपने मौवाइल फून के अंदर लगाते हैं अब इस बात का अंदाज है आप लोग का जो गेम चेंजर मौइल फून था यानिक आईपून जो टैन था पिछले साल 2017 के अंदर या इसके अंदर डिस्प्लेज लगाया था वो भी सां से ही उसने बनवाया था और उसके अंदर जो आपनों के एलेवन बायोनिक चिप मिलती थी वह भी सामसंग नहीं मैनुफेक्ट्र करके एपल कंपनी को दी थी तो फ्रेंट्स मेरी अतलात के मताबक तो यहीं चीज़ें हैं कि जो डिस्प्ले थी आइफून 10 की और जो उसके अ पर सामसंग जो है अपनी चीज़ें बना कर लोगों को फ्रोख्ट कर रहा है और उसके बाद सामसंग का एट एस है उसके अंदर आप लोगों को बाकाईदा तोर पर एक होल मिल जाता है कैमरा के लिए और आप लोग उस डिस्प्लेयों की इंफिनिटी ओ को उस मॉइल फू जो किनारे हैं वह आप लोगों को गोल मिलेंगे तो ऐसा नहीं है कि बिल्कु फ्लैट सकूरी नहीं के पकड़ने के लिए बलके नहीं बलके सामसंग या अपनी सारी के सारी सीरीज को सामसंग जो है अपने उस करव के अंदर जो है वह कनवर्ट कर चुका है लेकिन उसके इ और जूब वो नोचस आप लोगों को सैमसंग के मिटरेق फून के अंदर और बाकी दुनिया के जमय को इनक्वेक्षर्टर्ष mêmes से अपने डि्स squeezing की जो इंक हैं वह अपने वाइल्ट फून के लगायाना पसंद करते हैं तो चो करें आने वाले टेम पून इनोटफुन इन नीचे बैदल होगा, बिल्कुल आप लोगों को हर तरफ से स्क्रीन ही स्क्रीन देखने को मिलेगा, आप लोगों को एक बहुत ही अच्छा जो है वियू अपने वाइल फून के पर देखने को मिल जाएगा, यांप सामसंग के पर जो नाप लोगों के अच्छा बहुत है, किसी का डिजाइन कापी ना करें बस अपना डिजाइन बनाता रहे और लोगों को जो भी कस्टमर है सामसंग के वो उनका भरोसा बना कर रखे और उसके बाद सामसंग ने एट ऐसे के अंदर से मेरा खाल से 3.5 ml आडियो जैक भी रिमूव कर दिया है तो हम लोग यह होप करते आप लोगों से स्वाल यहीं का आप लोगों ने कमेंट सेक्शन के अंदर बताना है कि एस सीरीज और नोट सीरीज से आप लोगों क्या उमीद रख रहे हैं कि सामसंग का जो टैंथ एंवर्श्री के उपर माइलफून आने बारा है आए तो वो न्यूव इंफिरिंटी के स करें सकते हैं सुना इस वसिला उपकर भी लाग गया जाएगा फिलाल के लिए इतना ही मिलें के नियुक्त साथ अपने के लिए अजास दीजिए अल्ला हाफिज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए